नमस्कार, मैं प्रिया तयल, आप देख रहे हैं Next9newsNation। 24 अप्रैल ये वो तारीख है जब हर साल देश में राष्ट्रीय panchayati raj diwas मनाया जाता है। इस साल भी देश में राष्ट्रीय panchayati raj diwas मनाया जाएगा। इस खास मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जम्मू कश्मीर के सांबा जिले के पाली गांव का दौरा करेंगे। वहीं पीएम पाली पंचायत घर भी जाएंगे और वहां के सरपंच और पंचों से बातचीत भी करेंगे। ऐसे में आज हम आपको बताते हैं कि आखिर कब से और क्यों राष्ट्रीय पंचायती दिवस मनाया जाता है। भारत को विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र कहा जाता है। कई प्रदेशों में जनसंख्या और क्षेत्रफल ज्यादा होने की वजह से प्रदेश के सबसे ऊंचे पद पर बैठा शख्स सीधे ग्रामीण इलाकों की समस्याओं को नहीं सुन पाता। ऐसे में देश के विकास के लिए जरूरी है कि लोकतंत्र की जड़ों को ग्रामीण इलाकों में फैलाया जाए। महात्मा गांधी कहते थे कि पंचायत भारतीय समाज की बुनियाद व्यवस्थाओं में से एक है। अगर भारत के गांव को खतरा पैदा हुआ तो भारत को खतरा पैदा हो जाएगा। महात्मा गांधी ने भी पंचायतों और ग्रामीण गणराज्यों की वकालत की थी। उन्होंने कहा था कि गांव की पंचायत के पास अधिकार होने चाहिए। महात्मा गांधी ने ही panchayati raj का कॉन्सेप्ट पेश किया था। महात्मा गांधी के इस सपने को पूरा करने के लिए बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में उन्नीस सौ सत्तानवे में एक समिति का गठन किया गया। इस समिति ने ग्रामीण इलाकों में तीन स्तरीय यानी कि तीन लेवल की panchayati raj व्यवस्था की बात कही। पहली थी ग्राम स्तरीय पंचायत, दूसरी प्रखंड यानी ब्लॉक स्तरीय पंचायत और तीसरी जिला स्तरीय पंचायत। स्वतंत्र के बाद से समय-समय पर भारत में पंचायतों के कई प्रावधान किए गए। उन्नीस सौ बानवे तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के साथ इसको अंतिम रूप दिया गया, जिसे 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में लागू किया गया, जिसे लागू होते ही भारत में त्रिस्तरीय panchayati raj व्यवस्था की शुरुआत हुई। इससे पहले 24 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे से पंचायतों को संवैधानिक अधिकार प्रदान करने वाला विधेयक अस्तित्व में आया था। इसलिए हर साल इस तारीख को पंचायत दिवस के रूप में मनाया जाता है। लेकिन भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने साल 2010 को 24 अप्रैल को राष्ट्रीय panchayat raj diwas के रूप में घोषित किया था। ऐसे में पहला राष्ट्रीय panchayat raj diwas साल 2010 में मनाया गया था। 27 मई 2004 में panchayati raj व्यवस्था की देखरेख के लिए panchayati raj मंत्रालय को एक अलग मंत्रालय भी बना दिया गया था। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को panchayati raj की मजबूत नींव देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने राजस्थान में रखी थी। राजस्थान देश का पहला राज्य था जहां पर panchayati raj व्यवस्था को लागू किया गया। इस योजना की शुरुआत नागौर जिले से हुई थी। इसके बाद इस योजना को उन्नीस सौ इसके बाद इस योजना को उन्नीस सौ उनसठ में ही आंध्र प्रदेश में लागू किया गया था, लेकिन पंचायती राज उस पर अधिकारियों की एक शानदार इमारत खड़ी करने का काम राजीव गांधी ने किया था। अब सवाल ये है कि देश में कितनी पंचायतें हैं? हमारे देश में दो लाख चौवन हजार लाख पंचायतें हैं, जिसमें से दो लाख सैंतालीस हजार ग्राम पंचायतें हैं, तो वहीं छः हजार दो सौ तिहत्तर ब्लॉक पंचायतें हैं और पाँच सौ पचानवे जिला पंचायतें शामिल हैं। देश में उनतीस लाख से ज़्यादा पंचायत प्रतिनिधि हैं। अब जानते हैं कि पंचायती राज काम कैसे करता है। शुरुआती दिनों में एक व्यक्ति ही सरपंच बनता था और वो गांव का सर्वाधिक व्यक्ति होता था। सब लोग उसकी बात मानते थे, यानी कि उसी की सुनते थे, यानी गांव के स्तर पर सरपंच के पास ही सारी शक्तियां होती थी। लेकिन अब ग्राम और ब्लॉक और जिला स्तर पर चुनाव होता है और अलग-अलग प्रतिनिधियों को चुना जाता है। हमारे देश में पंचायती राज दिवस के मौके पर चार प्रकार के अवार्ड भी दिए जाते हैं, जिसमें से पहला है दीनदयाल उपाध्याय पंचायत शक्तिकरण पुरस्कार, दूसरा है नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार, तीसरा है ग्राम पंचायत विकास योजना पुरस्कार, चौथा और आखिरी है बाल सुलभ ग्राम पंचायत पुरस्कार। आज के वक्त में पंचायती राज की सफलता में क्या चुनौती है, एक ये बड़ा सवाल है। तो इसका जवाब है कि पंचायतों के पास वित्त प्राप्ति की कोई मजबूत आधार नहीं है। उन्हें वित्त के लिए राज्य सरकारों और पर निर्भर रहना पड़ता है और ऐसे में राज्य सरकारों द्वारा दिया गया पैसा किसी एक विशेष काम के खर्च के लिए ही दिया जाता है। ऐसे में ग्रा-, पंचायती राजों को मुश्किलें होती हैं। आपको बता दें कि देश में करीब सत्तर फीसदी आबादी गांव में रहती है और त्रिस्तरीय पंचायत व्यवस्था लागू होने के बाद पंचायतों को लाखों रुपए का फंड सालाना दिया जाता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की बाकी बड़ी खबरें देखने के लिए देखते रहिए Next9newsNation।